नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज का टॉपिक है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। इसकी संपूर्ण व्याख्या हम यहाँ देखेंगे। Continuous Comrehensive Evaluation CCE। तो देखते हैं इस टॉपिक को। यह मूल्यांकन की सबसे नवीन विधि है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE द्वारा कक्षा 9 में वर्ष 2009 में तथा कक्षा 10 में वर्ष 2010-11 में CCE को लागू किया गया। समग्र एवं सतत मूल्यांकन दो शब्दों से मिलकर बना है। सम का अर्थ होता है बालक के शैक्षणिक, सहशैक्षणिक तथा विकास के सभी पक्षों की उपलब्धियों से है, जबकि सतत का अर्थ है निरंतरता और क्रमबद्धता के साथ मूल्यांकन। अतः CCE का पूरा अर्थ हुआ बालक के विकास की शैक्षणिक, गैर शैक्षणिक उपलब्धियों का निरंतर एवं क्रमबद्ध रूप से मूल्यांकन करने की प्रक्रिया को ही CCE कहते हैं। अब CCE के भेद देखते हैं। पहला है शैक्षिक पक्ष का आकलन, स्कॉलास्टिक। इसके प्रकार कौन से होते हैं? नंबर वन, रचनात्मक आकलन, फॉर्मेटिव असेसमेंट FA। इसके उपकरण कौन कौन से होते हैं? नंबर ए, अवलोकन, ऑब्जर्वेशन द्वारा किया जाता है FA को। ओरल भी किया जाता है मौखिक मौखिक तकनीक द्वारा, रिटन टेस्ट भी होता है लिखित तकनीक द्वारा, और अन्य तकनीक मॉडल, चार्ट, प्रोजेक्ट बनवाने के द्वारा भी फॉर्मेटिव असेसमेंट किया जाता है। आपने अक्सर देखा होगा स्कूलों में टेंथ तक बच्चे चार्ट बनाते रहते हैं, कई प्रकार से कार्य करते रहते हैं। फिर दूसरा होता है योगात्मक आकलन, समेटिव असेसमेंट। इसे उपलब्धि परीक्षण भी कहते हैं। नंबर दूसरा आता है सह शैक्षिक पक्ष का आकलन। वो तो शैक्षिक पक्ष का आकलन था, अब हम पढ़ेंगे सह शैक्षिक पक्ष का आकलन यानी कि को स्कॉलास्टिक असेसमेंट। इसके अंतर्गत पाठ्य सहगामी क्रियाएं कराई जाती हैं। इस पक्ष के आकलन के लिए परीक्षाएं नहीं होती, बल्कि जिन जिन एक्टिविटी में बच्चे भाग लेते हैं उन सबके रिकॉर्ड्स बनाए जाते हैं और उनके आधार पर उनको ग्रेड प्रदान किए जाते हैं। अब देखते हैं कौन कौन से रिकॉर्ड बनाए जाते हैं। नंबर वन, संचित अभिलेख, क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड्स। यह एक ऐसा रिकॉर्ड होता है जिसमें शैक्षिक पक्ष के अंक तथा ग्रेड लिखे जाते हैं तथा सह शैक्षिक पक्ष के अंतर्गत बच्चे का स्वास्थ्य, आदत एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग लेने का विवरण भी दर्ज होता है।
नंबर दो है वृत्तांत अभिलेख, एनेक्डोटल रिकॉर्ड। इस अभिलेख में बच्चे के व्यवहार से संबंधित केवल विशिष्ट घटनाओं का ही लेखा किया जाता है। यह रिकॉर्ड अचानक घटना को देखकर लिया जाता है। नंबर तीन, अवलोकन सारणी, ऑब्जर्विंग, ऑब्जर्वेशन शेड्यूल। इस सारणी में बालक के अवलोकन योग्य व्यवहार का लेखा तैयार किया जाता है। यह विशिष्ट नहीं होता है। वो वृत्तांत अभिलेख तो विशिष्ट था, अवलोकन सारणी विशिष्ट नहीं होती है। नंबर चार, साक्षात्कार लिए जाते हैं। नंबर पाँच, जांच सूची या चेकलिस्ट होती है, यस और नो टिक लगाए जाते हैं। नंबर छः, अनुपस्थिति अनुस्थिति सारणी होती है, रेटिंग स्केल जिसे कहते हैं। इसमें गुण के स्तर को रेटिंग दी जाती है कि जैसे बच्चा बेस्ट है, वेरी गुड है, गुड है, एवरेज है आदि कार्यों में। नंबर सात, समाज मिति। इसमें बालक का अवलोकन समाज द्वारा किया जाता है। समाज का मतलब यहाँ विद्यालय हो सकता है। नंबर आठ, प्रश्नावली क्वेश्चनरी के द्वारा होता है इसका आकलन। नंबर नौ, पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो क्या होता है? पोर्टफोलियो एक फोल्डर होता है जिसमें वे सभी दस्तावेज साक्ष्य के रूप में रख लिए जाते हैं जिसमें बच्चों ने भाग लिया होता है। ये साक्ष्य तीन प्रकार के हो सकते हैं। नंबर ए, बालक को प्राप्त सभी प्रमाण पत्रों की फोटोकॉपी होती है इसमें। बी, बालक के विभिन्न कार्यक्रमों में खींचे गए फोटोज होते हैं। और नंबर सी, बालक द्वारा अपने हाथ से लिखे गए निबंध, मैसेज, कार्ड आदि की फोटोकॉपी होती है। पोर्टफोलियो में बालक के शैक्षणिक भी और सहशैक्षणिक दोनों पक्षों का संपूर्ण उपलब्धियों का रिकॉर्ड रखा जाता है, यही पोर्टफोलियो है। अब देखते हैं CCE की विशेषताएं क्या-क्या है। नंबर वन, इस पद्धति द्वारा कक्षा छः से लेकर कक्षा दस तक के विद्यार्थियों का शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों पक्षों का मूल्यांकन किया जाता है, कक्षा छः से दस। नंबर दो, इसमें बालक के विकास के सभी पक्षों, मानसिक विकास, शारीरिक विकास और संवेगात्मक विकास आदि को शामिल किया जाता है। नंबर तीन, यह एक निरंतर चलने वाली कंटिन्यूअस प्रक्रिया, सतत प्रक्रिया है। नंबर चार, CCE छात्र को अंक के स्थान पर ग्रेड देता है। ये बच्चों को अंक देना अच्छा नहीं समझते हैं। ये प्रणाली ये प्रणाली अंक के स्थान पर क्या देती है? Grade, A one, A two, B one, B two ऐसे। नंबर पाँच, यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी से उत्पन्न हुआ है यह दृष्टिकोण। नंबर छः, यह छोटे-छोटे मूल्यांकन का पक्षधर है। इसके अनुसार बच्चे का मूल्यांकन आप थोड़ा-थोड़ा करते रहिए, जैसे हम एफए करते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट।
नंबर सात, इसमें निदान और उपचार दोनों किया जाता है, यानी कि डायग्नोस भी किया जाता है और फिर उसका रेमेडियल भी होता है, इसीलिए इसमें रेमेडियल टीचिंग का कॉन्सेप्ट आया है। नंबर आठ, यह बालक व अध्यापक दोनों को उनकी योग्यता, क्षमता और कार्यकुशलता से अवगत कराता है। नंबर नौ, यह स्वयं मूल्यांकन में भी सहायता करता है। नंबर दस, इसमें मूल्यांकन से ज़्यादा शिक्षण उद्देश्यों पर बल दिया जाता है। इसमें मूल्यांकन पर कम और शिक्षण के उद्देश्य कि बच्चा कितना सीख रहा है, लर्निंग कितना कर रहा है, उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। अब देखिए इसमें ग्रेडिंग सिस्टम कौन-कौन से होते हैं। इक्यानवे से सौ अंक वाले को ए वन ग्रेड, इक्यासी से नब्बे अंक वाले को ए टू ग्रेड, इकहत्तर से अस्सी अंक वाले को बी वन ग्रेड, इकसठ से सत्तर वाले को बी टू ग्रेड, इक्यावन से साठ वाले बच्चे को सी वन ग्रेड, इकतालीस से पचास वाले बच्चे को सी टू ग्रेड, तैंतीस से चालीस वाले बच्चे को डी ग्रेड, इक्कीस से बत्तीस वाले बच्चे को ई वन ग्रेड और बीस से कम अंक वाले बच्चे को ई टू ग्रेड दिए जाते हैं। और टेस्ट कौन-कौन से होते हैं, उनका वेटेज क्या होता है, इसको दो भागों में बांटा गया है, एक फर्स्ट टर्म और एक दूसरा सेकंड टर्म। फर्स्ट टर्म में एफ ए वन होता है जो दस प्रतिशत का होता है, एफ ए टू होता है वो भी दस प्रतिशत का होता है, फिर एफ ए वन और एफ ए टू के बाद होता है एस ए वन, ये तीस प्रतिशत का होता है। ये तीनों को मिलाकर फर्स्ट टर्म होता है। फिर होता है अगले सेकंड टर्म में एफ ए थर्ड होता है जिसका दस प्रतिशत होता है, एफ ए फोर का भी दस प्रतिशत होता है और एफ एस ए टू का फिर तीस प्रतिशत होता है। तो ऐसे मिलाकर ये पचास प्रतिशत फर्स्ट टर्म, पचास प्रतिशत सेकंड टर्म, दोनों को मिलाकर सौ प्रतिशत का पेपर बच्चों का माना जाता है। नंबर बारह, CCE की रूपरेखा, प्रकृति या स्वरूप कैसा होता है, देखते हैं। इसके तीन स्वरूप है। पहला अकादमिक मूल्यांकन, जिसके अंतर्गत अधिगम योजना, अधिगम अक्षम विद्यार्थियों की व्यवस्था आती है। नंबर दूसरा है सह शैक्षणिक क्षेत्र, जिसमें जीवन कौशल, चिंतन कौशल, सामाजिक कौशल, संवेगात्मक कौशल और अभिवृत्ति व मूल्यांकन कौशल आते हैं। तीसरा है सह शैक्षणिक गतिविधियां, इसमें विचार उत्तेजक क्रियाएं आती हैं, शारीरिक और स्वास्थ्य की शिक्षा आती है।